और कैसे हो दोस्तों, इस वीडियो में रामायण काल से जुड़ी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी जगह के बारे में टूर प्लान डिटेल में आपको बताने वाला हूं। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं जनकपुर, जो कि नेपाल में स्थित है। और दोस्तों लेकिन इसकी कहानी आप लोगों को पहले भी पता होगी, क्योंकि अगर आप रामायण काल के बारे में जानते हो तो आपको ज़रूर ही पता होगी कि जनकपुर कौन सी जगह है। ये वही जगह है जहाँ पर माता सीता का पूरा बचपन बीता हुआ है, राजा जनक की नगरी है वो। और दोस्तों प्रभु श्री राम और माता सीता की शादी भी इसी जगह हुई थी और यहीं पे वो स्वयंवर हुआ था, जो कि आप लोग के घूमने के लिए बहुत ही अच्छी जगह होने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। अगर आप नेपाल से हो या फिर आप इंडिया से हो तो आपके लिए आसानी से कैसे आप वहाँ पहुँच सकते हो, तो आपके लिए वहाँ पे कहाँ पे रुकना सबसे बेस्ट होगा, और दोस्तों घूमने के लिए कौन कौन सी जगह वहाँ पे बेस्ट होने वाली है, दोस्तों खाने की क्या व्यवस्था होती है और मंदिर में दर्शन करने का क्या तरीका है, और दोस्तों और भी छोटी छोटी जानकारी जो कि आपको पता होनी चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपका टोटल बजट कितना आने वाला है, टोटल डिस्कस कर लेंगे। तो दोस्तों आइए वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों बात कर लेते हैं कि कौन सा टाइम सबसे बेस्ट होने वाला है अगर आप वहां जाना चाह रहे हो तो आपके लिए साल के तीन सौ पैंसठ दिन जा सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं कहूँगा कि आप जो वो फेस्टिवल वाले दिन होते हैं, जैसे कि न्यू ईयर ईव हो गया या फिर रामनवमी हो गई, ये सब टाइम को अवॉइड करते हुए चलो, क्योंकि इस टाइम में बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है। तो इसके अलावा आप कभी भी वहाँ पर जा सकते हो। दोस्तों आपको कितने दिनों का टूर प्लान करना है, अगर स्पेशली आप जनकपुर के लिए जाते हो तो आपके लिए मिनिमम एक दिन का समय लग जाने वाला है और मैक्सिमम आपको दो दिनों में अच्छे से घूम पाओगे, क्योंकि आसपास में घूमने के लिए भी बहुत सारी ऐसी जगह है जो कि हम वीडियो में आगे बात करने वाले हैं। दोस्तों पहुंचने के लिए आपके पास बहुत सारे रास्ते होने वाली है। दोस्तों आप नेपाल में कहीं भी हो तो आपके लिए बहुत ही आसान होने वाला है जनकपुर पहुंचना, क्योंकि सभी जगह से रोड कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है नेपाल में। और दोस्तों जनकपुर में वहाँ का खुद का रेलवे स्टेशन भी बना दिया गया है और दोस्तों वहाँ पे एयरपोर्ट भी बना दिया गया है, तो आपके लिए बहुत ही आसान पड़ने वाला है। लेकिन दोस्तों अगर आप भारत से हो, अगर आप इंडिया से हो तो आपके लिए कौन सा रास्ता सबसे बेस्ट होने वाला है और कौन सा तरीका सबसे बेस्ट होने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ट्रेन से क्या व्यवस्था है जाने की। तो ट्रेन से आप वहाँ जा सकते हो, लेकिन उसके लिए डायरेक्ट ट्रेन अवेलेबल नहीं है। तो आपको क्या करना है कि बहुत ही आसानी से आपको आपके अपने सिटी से आपको देख लेनी है कि आपको बिहार के मुजफ्फरपुर या फिर पटना के लिए आपको डायरेक्ट ट्रेन मिल जाए। दोस्तों क्योंकि वैसे तो जयनगर के लिए आपको मिलनी चाहिए, क्योंकि जयनगर से ही वहाँ के लिए ट्रेन मिलती है, लेकिन जयनगर के लिए डायरेक्ट ट्रेन अवेलेबल नहीं होती है। तो आपको क्या करना है कि मुजफ्फरपुर पहुँच जाना, जो कि आप आसानी से पहुँच सकते हो। और मुजफ्फरपुर से आपको जयनगर पहुँचना, जयनगर से जनकपुर की दूरी मात्र इकतीस किलोमीटर है, जो कि बहुत ही आसानी से आप कंप्लीट कर लेने वाले हो। और जयनगर रेलवे स्टेशन से ही वहाँ पर जनकपुर रेलवे स्टेशन का रास्ता जाता है और जिसकी दूरी सिर्फ इकतीस किलोमीटर है। तो आपको क्या करना है कि टिकट का प्राइस भी मैं बता देता हूँ। तो दोस्तों अगर आप जनरल से सफ़र करते हो तो आपका टिकट का खर्चा होने वाला है पैंतालीस रुपये, और अगर आप एसी से ट्रैवल करते हो तो आपका वहीं बढ़ के हो जाने वाला है दो सौ बीस रुपये, जो कि एक डिसेंट खर्चा होने वाला है। अगर आप ट्रेन से जाते हो तो आपके लिए बहुत ही आसानी से आप वहाँ पहुँच जाओगे। और दोस्तों रेलवे स्टेशन से मंदिर की दूरी मात्र डेढ़ किलोमीटर है, जो कि आप पैदल भी कर सकते हो कंप्लीट, तो आपके लिए बहुत ही आसान होने वाली है ये तरीका। दोस्तों दूसरे तरीके की बात कर लेते हैं। दूसरा तरीका है कि बाई रोड जाने का।
दोस्तों बाई रोड जाने के लिए आपके लिए बहुत ही आसान होने वाला है कि आप क्या करो कि बिहार के बहुत सारे बॉर्डर से आसानी से पहुंच सकते हो जनकपुर डायरेक्ट। जैसे कि जिसमें आप हो सकता है कि आप बिहार के सीतामढ़ी से, सीतामढ़ी वही जगह है जहां माता सीता का जन्म स्थान है, तो यहाँ से भी आप बॉर्डर पास करके तो भिट्ठा मोड़ बॉर्डर होते हुए जा सकते हो। इसके अलावा आप मधुबनी से भी भिट्ठा मोड़ बॉर्डर होते हुए जा सकते हो, जो कि आपके लिए बहुत ही क्लोज पड़ने वाला है। दोस्तों 20 से 25 किलोमीटर का रास्ता पड़ने वाला है उस बॉर्डर से। और उसके अलावा एक और रास्ता है कि आप दरभंगा के जयनगर से भी जा सकते हो बाई रोड। इसके लिए बस आपको क्या करना होगा, अगर आप खुद की गाड़ी से जाते हो तो आपको बस भंसार कटवाना होगा, पर डे का भंसार लगता है वहाँ पे। भंसार मतलब वहाँ का एक बॉर्डर टैक्स हो गया जो कि गाड़ियों के लिए लगता है। तो दोस्तों नेपाली पैसे में फोर व्हीलर अगर आप लेके जाते हो तो आपका खर्चा लगने वाला है पाँच सौ रुपये पर डे के हिसाब से। अगर आप बाइक लेके जाते हो तो आपका डेढ़ सौ रुपये पर डे के हिसाब से, ये नेपाली पैसे में, जो कि इंडियन रुपीज़ में चेंज करके आपको हो जाने वाला है सवा तीन सौ रुपये, जो कि आपके लिए एक डिसेंट हो सकता है अगर आप उससे भी जाते हो तो। बात कर लेते हैं हवाई मार्ग से क्या व्यवस्था है जाने की, तो आपके लिए ये भी आसान पड़ने वाला है कि आपको क्या करना है कि बहुत ही आसानी से अपने सिटी से आपको पहुंच जाना है। आपके लिए क्या तरीका है कि आप क्या कीजिए, या तो दरभंगा एयरपोर्ट पहुंच जाइए, बिहार के दरभंगा एयरपोर्ट, या फिर आप काठमांडू एयरपोर्ट पहुंच जाइए, जहां से आपके लिए बहुत ही आसानी से आपको अगली फ्लाइट मिल जाएगी जो कि आपको डायरेक्ट जनकपुर एयरपोर्ट पर छोड़ देगी। सिटी सेंटर से जिसकी दूरी मात्र तीन किलोमीटर है, तो वो भी आपके लिए बहुत ही आसान पड़ने वाला है। तो ऐसा करके आप जा सकते हो। दोस्तों यहाँ के लोग मिथिला भाषा भी बोलते हैं और यहाँ के लोग हिंदी भी बोलते हैं, तो आपको लैंग्वेज कन्वर्सेशन में भी वहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाली है। दोस्तों आप वहाँ पे पहुँच चुके हो तो आपके लिए रुकने के लिए कौन सी जगह बेस्ट होने वाली है। अगर आप वहाँ पे रुकना चाह रहे हो, एक दिन और समय वहाँ पे देना चाह रहे हो, तो आपके लिए बहुत ही आसान होने वाला है कि आप क्या करो कि रामानंद चौक पे पहुँच जाओ वहाँ पे। वैसे तो आपको बहुत सारे होटल्स आसपास में, मंदिर के आसपास में, आपको जानकी मंदिर के आसपास में मिल जाएंगे, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करता हूँ रामानंद चौक के आसपास जाओगे तो आपको डिसेंट मतलब हर तरीके के रेट में यहाँ पे आपको होटल्स मिल जाएंगे, जो कि नेपाली चार सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये के आसपास पड़ने वाले हैं, जो कि आपके लिए एक डिसेंट खर्चा होने वाला है। अपने हिसाब से आप होटल देख लेना। और दोस्तों खाने के लिए भी आपको कोई समस्या वहाँ पे नहीं होने वाली है, वहाँ पे आपको हर टाइप के खाने अवेलेबल हो जाएंगे, नेपाली भी कुछ खाने और इंडियन भी खाने अवेलेबल होंगे, तो आपको खाने में कोई समस्या नहीं आने वाली है। दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि वहाँ पे कौन-कौन सी जगह बेस्ट है घूमने के लिए। वैसे जनकपुर में बहुत सारी अच्छी अच्छी जगह है घूमने के लिए, बहुत सारे मंदिर है, लेकिन दोस्तों इस वीडियो में हम उन्हीं चुनिंदा जगहों के बारे में बताने वाले हैं जो आपको बिल्कुल मिस नहीं करनी है। तो पहली जगह होने वाली है आपके लिए जानकी मंदिर, जो कि वहाँ पे बहुत ही फेमस है, सबसे फेमस मंदिरों में से एक है। और दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने मिलेंगे जो कि सीधा आपको रामायण काल से जोड़ती है। दोस्तों अगली जगह है श्री राम मंदिर, जो कि जानकी मंदिर से थोड़ी ही दूरी पे, लगभग साढ़े चार सौ मीटर की दूरी पे है, और यहाँ भी आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। दोस्तों यहाँ पे भी आप घूमोगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। दोस्तों अगली जगह है प्रभु श्री राम और माता सीता के विवाह स्थली, वो भी जगह बहुत अच्छी होने वाली है। दोस्तों ये भी जगह आप बिल्कुल मिस नहीं करना। दोस्तों अगली जगह है वहाँ से थोड़ी दूर लगभग 20 किलोमीटर के आसपास की दूरी है जलेश्वर स्थान, जो कि महादेव का बहुत ही फेमस मंदिर है नेपाल का, जो कि आपको बिल्कुल मिस नहीं करनी है। दोस्तों अगली जगह है भीमसेन टेम्पल, जो कि वहाँ पे बहुत ही फेमस है, ये जगह भी आपको मिस नहीं करनी है। और भी बहुत सारी जगह हैं, लेकिन ये जगह आपको बिल्कुल मिस नहीं करनी, ये बात आपको ध्यान रखना है।
बात कर लेते हैं कि आपका टोटल बजट कितना आने वाला है अगर स्पेशली आप जनकपुर का टूर प्लान कर रहे हो तो। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि जेब में नेपाली कम से कम दो हज़ार रुपये रख लेने हैं, जो कि आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है अगर वहाँ का टूर प्लान करना चाह रहे हो तो, जो कि इंडियन रुपीज़ में चेंज करके वहीं आपको बारह तेरह सौ रुपये होने वाले हैं। और दोस्तों ये आपको क्या करना है कि आप करेंसी एक्सचेंज करवा लेना, बॉर्डर के आसपास के इलाकों में बहुत ही आसानी से हो जाते हैं। इंडियन जो एक रुपये है जो नेपाल के एक पॉइंट तिरसठ रुपये के बराबर है, तो सोचो अमाउंट ये आपका बढ़ जाने वाला है, तो आपके लिए ये आसान होगा कि आप पैसा चेंज करवा के ही जाओ, क्योंकि वहाँ पे कोई समस्या ना हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।